हेलो स्टुडेंट्स मेरा टाम है विश्णू और आप मुझे देख रहे हैं विपुल क्लासीज पर आज के इस वीडियो सेसन में हम डिसक्स करते हैं क्लास 10 इंगलेश चैप्टर नमबर 7 पार्ट 2 पार्ट 2 का नाम है दोस्तो कूर्ग जिसको लिखा है लोकेस एबरोल ने और लोकेस एबरोल एक प्लेस का वर्णन करते हैं जो यहाँ पर टाइटल हम पढ़ेंगे कूर्ग तो कूर्ग एक प्लेस का नाम है यदि एक जगह का नाम है तो कूर्ग जगह का वर्णन कितने बहतर लिखते हैं कि जो हमारा कूर्ग है वो कहां पर पड़ता है तो यह कूर्ग जो है हमारा इंडिया का एक प्लेस है करनाटक का सबसे छोटा डिस्टिक है तो करनाटक के सबसे छोटे डिस्टिक का नाम है कूर्ग और यह कहां पर पड़ता है यह मैसोर और मैंगलोर के बीच में एक पढ़ती है और हम यहा पर बाइस भी पहुंश सकते है यहां पर वर्ष के कई महीनों तक लगातार वर्षा होती रहती है ऐसा क्यों होता है एसा वहाँ पर इस्तित rainforest की वजह से होता है क्योंकि वहँ का जो area है कूर्ख का 30% एरिया कवर करते हैं evergreen rainforests तो यहां पर जो visitors के लिए जो समय होता है यानि यहां पर visit करने के लिए हम जा सकते हैं तो वह September से start होता है और मार्ज तक चलता रहता है यह आप September to March वहां पर घूमने जा सकते हैं तो यह एक प्रकरती की बहुत ही बहतरीन जगह है और हमारे राइटर लोकेस अबरोल लिखते हैं कि यह इतनी सुंदर जगह है इतनी बहतरीन जगह है कि मानो kingdom of God से यानि भगवान से भगवान के place से यानि स्वर्ग से एक जगह को यहां पर आवतरित कर दिया गया हो तो इतनी सुंदर जगह है प्रकरती का बहुत ही आनद है तो किस तरह से कितने बहतरीन अंदाज में वह डेस्क्राइब करते हैं यह बहुत ही important है तो my day students यहां तक हम पढ़ चुके हैं तो देखे यह जो जगह है कुर्व यह किस चीज के लिए ज्यादा जानी जाती है सबसे पहले यह जानना जरूरी है तो दोस्तों यह जो जगह है कुर्व यह अपने मसालों के लिए जानी जाती है, कॉफी प्लांटेशन के लिए जानी जाती है, इंडियन मतलब ब्यूटिफुल विमेन के लिए जानी जाती है, हुस्पिटेबल पीपल के लिए जानी जाती है, यहां के लोग बहुती ज़्यादा महवान नवाज होते हैं, और दोस्तों यहां के लोग़ों को कुर्गीज कहते हैं, कुर को कोडागू भी बोला जाता है, और यहां के लोग एक विशेष परकार की पोसाक पहनते हैं, यानि एक ब्लैक कलर का कोड पैनते हैं, और एक बैट लगाते हैं, जिस पर एंबरोइडरी होती है, पूल्प जिसके ऊपर होती है तो इस पोसाख सो मना जाता है दोस्तों कि यह अशन्यश worse पहनी जाती भी अरब में वह भी फ़र्ट के लोग है यह और अरबिक बस्तों के लोग जाता है कि एक बार सिकंदर महान की सेना यानी Alexander the Great की Part of Army यानी Alexander the Great की सेना की एक टुकड़ी यहां पर फस गई थी और वो भार नहीं आ पाये थे सेनिक इस वज़े से उन्होंने अस्तानिय हमहिलाओं से यहीं पर सादि कर ली थी और यहीं पर और रहन सैन स्टार्ट कर दिया था, तो ये माना जाता है कि वो Greek descents से belong करते हैं, यानि Greek oneself है, तो दोस्तों ये वहाँ के लोगों के बारे में है, वहाँ के लोग बहुत ही महमान नमाज होते हैं, बहुत ही ज़्यादा host होते हैं, खातिरदारी करते हैं और यहाँ के लोगों का विसेस odun होता है इंडियन आर्मी में यानि इंडियन आर्मी में जो कुर्ग रेज़्िमेंट है उसको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से डेकोरेटिड है तो मैं यह नहीं कहता है कि और रेजिमेंट डेकोरेटिड नहीं है बाकि सभी रेजिडेंट डेकोरेटिड हैं लेकिन उनको विसेश अस्तान इसलिए प्राप्त होता है क्योंकि जो हमारे फर्स्ट चीप ओफ इंडियन आर्मी थे वो कुर्ग से ही थे जिनका नाम था करियपपा तो इस वजए से उनको विसेश अस्तान मिलता है इंडियन आर्मी में तो यह रही उन लोगों के बारे में बाद अब हमारे जो राइटर है लोकेस एबरोल वो वर्णन करते हैं प्रकृति की छटा का कि वहां पर प्रकृति की छटा जो है किस प्रकार से देखने में बनती है तो कहते हैं कि यहां पर जो 30% एरिया है वो 30% एरिया Evergreen Rainforest का है तो यहाँ पर कावेरी नदी बहती है और कावेरी नदी में जो पानी आता है अधिकतर पानी तो आता है माउंटेन से आता है और माउंटेन यहाँ पर हिम्ग्री की पहड़ियां पढ़ती है तो हिम्ग्री से याली पहड़ियों से आता है पानी कावेरी नदी में लेकिन वो कहते हैं कि एवर ग्रीन रेन फोरेश से भी पानी कावेरी नदी में जाता है और कावरी नदी का पानी बहुत ही साफ होता है और उस साफ पानी में जो यहां पर बहुत सारे जानवर पाए जाते हैं बहुत ही विल्ड क्रेचर पाए जाते हैं जैसे माला बार स्क्वेरल पाए जाती है तो माला बार स्क्वेरल होती है, लंगूर होते हैं, मंकीस होते हैं तो ये सब जानवर जो क्या करते हैं, जो स्क्वेरल है, वो फल को काटती है, थोड़ा सा खाती है और फिर पानी में फेकती है, जैसे लंगूर होते हैं, तो लंगूर भी थोड़ा सा फल को खाते हैं फिर पानी में फेकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा नज़ोई करते हैं वहुत पानी में फोट फेकते हैं तो छपचप कि आवाज आती है पानी में और एक लहर उत्पन 화let होती है यानी स्पैस होती है तो उससे वह लाते है यहác बहुत अच्छी देखने को छटा मिलती है हमें वहापर और कविरी नदी के तट पर जो है हातियों को उसनान करते हुए भी देखा जाता है उनके महावत वहापर उनको लाते हैं और उनको उसनान कराते हैं उनके सरीर को रब करते हैं तो यह भी देखने में बहुत अच्छा लगता है किंग فीसर वाँ पर मचली का सिकार करती है किंग इसर और सवच पानी की मचली यहां पर महासीर नाम की एक मचली होती है बहुत बड़ी लार्ज ओठ होती है कि ने यह बोद प्रकरती की अठाहर अच्छी छटा है कौफी प्लांटेशन है और पानी के बारे में आपको बताया हिम्ग्री की जो पहड़ियां है अगर आप हिम्ग्री की पहड़ी पर ऊपर चले जाएं क्योंकि यहां पर जो है देखे हाई एनर्जी स्पोर्ट्स यहां पर आपको मिलते हैं यहां जो आदमी आपको अगर आपको मोका मिलेगे आप हिम्ग्री के ऊपर चले जाएं तो वहां से जो आपको व्यूव देखने को मिलेगा तो जब आप उचाई पर चले जाएंगे तो उचाई से एकदम से लेंड एरिया आपको दिखाई पड़ेगा तो इसको हमारे राइटर बताते हैं पैनरोमिक व्यूव यानि आप एक पैनरोमिक व्यूव ले सकते हैं पूर एक एक लेंड एरिया का आप वहां से व्यूव ले सकते हैं जिसको पैनरोमिक व्यूव हमारे राइटर कहते हैं तो दोस्तो एक ब्रीज है जिसको रोब ब्रीज कहा जाता है और रोब ब्रीज जाता है निसार गदमा आइलेंड पर ले जाता है जो बहुत सुंदर आइलेंड है निसार गदमा और 64 एकड में यह जो है आइलेंड है और दूसरी बात यह है कि हम वहां पर देख सकते हैं बुद्धिस्ट मौक को भी देख सकते से हम बोधिस्ट मोग को भी देख सकते हैं जो विजिटर्स हैं वो उनके पास जाते हैं और इंडियन सोल एंड हर्ट को तलास्ते फीरते हैं तो देखे माँ अग्लिठी स्टूडेंट्स इतनी सारी चीजी देखनों को मिलती हैं तो जो लार्जेस्ट तील्टन सेट्लमेंट है वो जो है पढ़ता है भाइले कुपे के नजदीक पढ़ता है तो यह सब कुछ कुछ बताया गया है तो इस तरह से माई डियर story है आपको कुछ भी ज़्यादा नहीं इस मेशेज पढ़ना है बस इतनी ही सम्रीज आपको याद रखनी है यानि कुर्क कहां पर स्थित है फुर लोग कैसे है कुर के मैं को लोगोंकां कatically लगों का क्या है यनि कहां के वरंस्ग है और यहां पर क्या-के लिजे सब्सक्राइब यदि आप मेरे साथ इसी प्रकार की वीडियो और चाते हैं थेंक यू वेरी मच पर वोचिंग दिस वीडियो बिलते हैं नेक्स सेशन में नेक्स्ट वीडियो के साथ